अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई होप आप तमाम दोस्त काफ़ी बढ़िया होगी। आप देख सकते हैं कि मेरी website के ऊपर Google AdSense के एड्स लाइव आ रहे हैं और यहाँ पे बिल्कुल अगर मैं क्रॉस करके यहाँ पे दिखाऊं तो ये Google AdSense के एड्स हैं। यहाँ पे आई थिंक क्रॉस का ऑप्शन नहीं आ रहा, लेकिन ये Google AdSense के एड्स हैं। मैं अगर एक दफ़ा इसको रिफ़्रेश करके भी दिखा दूँ आप तमाम दोस्तों को, तो आप तमाम दोस्त यहाँ पर देख सकते हैं ये एड्स जो हैं गूगल के आ रहे हैं। अब मैंने क्योंकि अर्जेंटीना का वीपीएन लगाया हुआ है, आप तमाम दोस्त यहाँ पे देख सकते हैं। और ये website मेरी कोई Google AdSense से अप्रूव्ड नहीं है, लेकिन मेरी website के ऊपर फिर भी एड्स आ रहे हैं और मैं रेवेन्यू जनरेट कर रहा हूँ। आप तमाम दोस्तों को एक और चीज़ भी बताता चलूँ कि मार्केट के अंदर काफ़ी हाइप क्रिएट है ऐसी स्क्रिप्ट्स की कि भाई किस तरह से ऐसा पॉसिबल है और क्या ये पॉसिबल है कि हम इस चीज़ से रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं और इससे आर्बिट्राज कर सकते हैं, ये लोडिंग कर सकते हैं। तो वो क्या तरीक़ेकार है कि हमारे किसी भी website के ऊपर हम एड्स को लाइव कर रहे हैं। तो सिंपल से मैं दिखाता हूँ कि इसके पीछे की हकीकत क्या है। मैंने रिसेंटली एक ब्लॉग क्रिएट किया है। ब्लॉग क्रिएट करने के बाद उसके बाद जैसे ही मैंने एड्स लाइव किया है तो ऐड लाइव आ गए। अब क्योंकि रिसेंटली ब्लॉग क्रिएट किया था तो उसके बाद मैंने देखने थे कि एड्स आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, तो ऐड जो हैं वो नज़र आने लगे थे। तो अब मैं अगर इस आर्टिकल को भी ओपन करके दिखाऊं तो ये रिसेंटली मतलब कि कुछ इसके ऊपर लिखा नहीं हुआ, जस्ट एक ऐड आ रहा है। और मैं जैसे ही वापस आता हूँ और वापस आने के बाद एक न्यू ब्लॉग क्रिएट करता हूँ, और ये पॉसिबल कैसे है ये तो मैं आगे चल के आप तमाम दोस्तों को बताऊंगा ही। और उससे पहले मैं कुछ भी नेम दे देता हूँ रैंडम, और मैं एक न्यू ब्लॉग क्रिएट कर लेता हूँ, न्यू एड्रेस के साथ क्रिएट कर लेता हूँ। आप तमाम दोस्त यहाँ पे जाके देख भी सकते हैं। तो इसके लिए किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी और क्या ये वाकई ही वर्क करता है, तो बिल्कुल दोस्तों ये वाकई ही वर्क करता है और इससे अर्निंग करना भी पॉसिबल है। और क्या ये इसका निज़ाम है और क्या कैसे पॉसिबल है, तो अभी आप देख सकते हैं कि मैंने एक न्यू ब्लॉग क्रिएट कर लिया है Sheikh Zaheer Abbas से, ये ऊपर एक रैंडम ब्लॉग जनरेट कर लिया है। अब मैं इसी के अंदर आ जाऊंगा। मैंने इसके साइड बार के अंदर एक ऐड कोड पेस्ट किया है जो कि मैंने एक स्क्रिप्ट की मदद से ऐड जनरेट किया है और वो मैंने AdSense का ही ऐड लगाया है, ना कि मतलब कि किसी और का, क्योंकि आपने अपनी AdSense के अंदर रेवेन्यू जनरेट करना है तो वो आपको अपने AdSense की उसके अंदर ज़रूरत पड़ेगी, और वो भी एक्टिव डैशबोर्ड की। एक्टिव एक्टिव डैशबोर्ड करना बहुत ज़्यादा आसान है, नहीं तो मार्केट के अंदर से काफ़ी ज़्यादा मिल जाते हैं। तो मैं सिंपल से क्या काम करूँगा, इस website के ऊपर आ जाता हूँ जो कि अभी हमने रिसेंट क्रिएट किया है। अब रिसेंट जो क्रिएट किया है इसके अंदर मैं ऐड गैजेट के ऊपर क्लिक कर लूँगा, ऐड गैजेट पे, तो H T M L script के ऊपर क्लिक कर लेना है आपने और सिंपल से इसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा। अब जैसे ही मैं पेस्ट करूँगा मैं इसके ऊपर ऐड लिख देता हूँ और यहाँ पे मैं इसको सेव कर लेता हूँ। अब मैं जैसे ही मैंने जैसे ही इसको सेव किया है मैं इसको ओपन कर लेता हूँ व्यू ब्लॉग को, और यहाँ पे मैं कंट्रोल नेगेटिव प्रेस करके इसकी अलाइनमेंट छोटी कर लेता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये ऐड नज़र आने लग गया है। ओके, अब यहाँ पे आप तमाम दोस्तों को मैं एक और चीज़ दिखा दूँ कि ये अर्जेंटीना का वीपीएन है, कोई यूज़र ये ना समझे कि भाई से ये भाई एक दफ़ा मैं पोस्ट पोस्ट क्रिएट करके उसके अंदर ऐड लगा के दिखा दूँ तो ये ऐड भी चेंज हो रहा है। ये सिर्फ सिंपल कोई एक ऐड नहीं है। मैं न्यू पोस्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ और न्यू पोस्ट के ऊपर मैं सिंपल ऐड ही लिख देता हूँ और इसके अंदर मैं ऐड का कोड ही पेश कर देता हूँ। अब ये कोड वैसे तो साइड बार के लिए है, आ, ये ऐड साइड बार के लिए बना है, इसका साइज़ ही क्योंकि इस तरह से डेवलप किया गया है। तो मैं इसको एक दफ़ा कंफर्म कर लेता हूँ और कंफर्म करने के बाद एक दफ़ा मैं इस पोस्ट को व्यू कर लेता हूँ। अब जैसे ही मैं पोस्ट को व्यू करूँगा तो पोस्ट के अंदर भी ऐड नज़र आ रहा है। अब यहाँ पे क्योंकि क्रॉस का साइन नहीं आ रहा, मैं एक दफ़ा वीपीएन को चेंज कर लेता हूँ आप तमाम दोस्तों के सामने और यहाँ पे मैं ना ऑस्ट्रेलिया का वीपीएन लगा लेता हूँ। अब ऑस्ट्रेलिया का वीपीएन लगाने के साथ साथ आप तमाम दोस्त देख सकते हैं आज तीस तारीख हो चुकी है और अभी ये वीपीएन कनेक्ट हो गया है। तो मैं जैसे ही इसको ऐड को रिफ़्रेश करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऐड भी चेंज हो गया है, लेकिन उसके ऊपर क्रॉस का आई थिंक साइन नहीं आया और लेकिन ये जो है ऐड जो है ये Google AdSense का ही ऐड है। अब ये AdSense का ही ऐड है, ये हमें कैसे पता चलेगा और हम लोग कैसे क्रिएट करेंगे? तो आप तमाम दोस्तों को एक चीज़ बताता चलूँ कि ये पॉसिबल तब है जब आपकी website इस अकाउंट से अप्रूव्ड हो। हे लिंक डॉट मी इसकी ही स्क्रिप्ट है, इसकी स्क्रिप्ट क्या है वो आप तमाम दोस्त यहाँ पे देख सकते हैं, ये स्क्रिप्ट है। अब जिस डैशबोर्ड के अंदर ये website अप्रूव होगी उसी से हम मतलब कि उसी AdSense के थ्रू एक ऐसा ऐड कोड निकाल सकते हैं जिसको अपनी हर website के ऊपर शो करवा के जो है रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। इसी के क्या पेज व्यूज़ काउंट होते हैं, क्या आरपीएम पेज इंप्रेशन और सीपीसी काउंट होती है, क्योंकि रिसेंटली ये डैशबोर्ड अप्रूव हुआ था, टोटली ओवरऑल न्यू था, तो क्योंकि मैंने टेस्ट करना था और वो तमाम चीज़ें आपके सामने रखनी थी, तो आप देख सकते हैं 172 पेज व्यूज़ काउंट हुए काउंट हुए हैं और एक इंप्रेशन काउंट हुआ है। अगर मैं डिटेल इसकी रिपोर्ट के अंदर जाऊँ तो रिपोर्ट के अंदर जाने के बाद आप तमाम दोस्त देख सकते हैं यहाँ पे जो व्यूज़ आए हैं वो 172 पेज व्यूज़ आए हैं, इंप्रेशन जो है वो एक इंप्रेशन आया है और यहाँ पे मैं वेरीफाइड साइट्स दिखा देता हूँ। अब मेरे डैशबोर्ड में क्योंकि ये website एक्टिव है और इसी के ऊपर ही इंप्रेशन आए हैं तो मैं आपको दिखा देता हूँ। अब मैं जैसे ही साइट्स के सेक्शन में आऊँगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हे हे डॉट हे लिंक डॉट मी के नाम से ये website है। और यहाँ पे अगर आप तमाम दोस्तों को एक और चीज़ दिखाता चलूँ कि ये यू डॉट फैन के जो website है इसकी भी स्क्रिप्ट है, इन तो तीनों की स्क्रिप्ट है। मैं बारी बारी करके वीडियोस डालता चलूँगा। आज मैंने सोचा कि मैं इसकी वीडियो बना दूँ इसकी स्क्रिप्ट के ऊपर और उसके बाद मैं इसकी स्क्रिप्ट के ऊपर वीडियो बनाऊँगा और आप तमाम दोस्तों को इसकी स्क्रिप्ट भी प्रोवाइड करूँगा। जो यूज़र मार्केट में इसको काफ़ी ज़्यादा पैसों में इसको बेच रहे हैं तो मैं उनके आप तमाम दोस्त देख सकते हैं कि कुछ यूज़र्स ऐसे होते हैं जो परचेज़ नहीं कर पाते। ये तमाम स्क्रिप्ट्स मैं आप लोगों के लिए फ्री लेके आऊँगा, लेकिन उसके एवज़ ये कि यार आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो कर सकते हो। नाइन्टी परसेंट यूज़र ऐसे हैं जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और ना ही वीडियो को लाइक करते हो। वीडियो देख के मतलब कि अपना काम बनता बाढ़ में जाए जनता, मतलब कि अपना काम बनाया और चल भाई अपना काम शुरू कर दिया। तो आप तमाम दोस्तों ने ये काम नहीं करना, आपने चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब करना है और इस वीडियो को अपने तमाम दोस्तों तक भी शेयर करना है। ओके, मैं एक बार पेज को रिफ़्रेश करके भी दिखा देता हूँ। आप तमाम दोस्तों को एक और चीज़ भी दिखा देता हूँ कि यहाँ पे आप देख सकते हैं और ये रेवेन्यू अभी क्योंकि बारह से ज़्यादा ऊपर टाइम हो चुका है, तो क्योंकि ये मैंने ऐड कल लगाए थे और ऐड लगाने के साठ मिनट के बाद या आप कह रहे हैं कि एक घंटे के बाद ये एड्स लाइव आते हैं, इंस्टेंट ये ऐड लाइव नहीं आते। इसका भी AdSense की तरह ही हिसाब किताब है। तो मैं यहाँ पर साइट पे आ जाता हूँ और अगर मैं येस्टरडे में दिखाऊँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये व्यूज़ सारे के सारे येस्टरडे के ही हैं। ओके, अब मैं आ जाता हूँ वापस ज़रा, और वापस आने के बाद आप तमाम दोस्तों को एक और चीज़ बता देता हूँ। मैं वीपीएन को चेंज करके अब यूएसए का वीपीएन लगा लेता हूँ और देखते हैं कि ऐड चेंज हो रहे हैं कि नहीं चेंज हो रहे हैं। आप तमाम दोस्तों को यहाँ पे दिखाता चलूँ कि यहाँ पे जो मेरे ऐड हैं, मैं बूस्टन का वीपीएन कनेक्ट कर लेता हूँ। अब अब जैसे ही यहाँ पे वीपीएन कनेक्ट हो जाएगा, मैं दोबारा से आप तमाम दोस्तों को यहाँ पे दिखा देता हूँ इसी पेज को ओपन करके। आप तमाम दोस्त वैसे भी इनके एड्रेस को देख सकते हैं, तो एड्रेस के ऊपर जाके आप तमाम दोस्त विज़िट भी कर सकते हैं। अब ये ऐड आ रहा है, इस ऐड के ऊपर I think वो एक तो आइडिया का बटन होता है, तो वो आइडिया का बटन ही नहीं आ रहा और मतलब कि डायरेक्टली दूसरा ऐड आने लग गया। लेकिन ये ऐड जो है ये गूगल का है, डायरेक्टली जो है गूगल की तरफ से ये एड्स सर्व हो रहे हैं। ठीक है, अब मिसाल के तौर पर मैं एक दफ़ा कोई और वीपीएन लगा के आपको दिखा दूँ। यहाँ पे अगर मैं मिसाल के तौर पे यहाँ पे दोबारा से मैं कनाडा का वीपीएन लगा देता हूँ, कनाडा, और मैं टोरंटो का वीपीएन लगा लेता हूँ। I think इसकी एमएस काफ़ी ज़्यादा है, तो मैं ये मॉन्ट्रियल का इसका वीपीएन लगा देता हूँ। तो मैं जैसे ही इस सिटी का वीपीएन को कनेक्ट करते हुए मैं दोबारा से अपने ऐड कोड को रिफ़्रेश करता हूँ एक दफ़ा। मैंने जैसे ही रिफ़्रेश किया तो आप तमाम दोस्त देख सकते हैं, I think वो पुराना ही ऐड आ रहा है। तो मैं इसको इस पेज को रिफ़्रेश करके देख लेता हूँ। I think दोबारा से मुझे वही ऐड नज़र आ रहा है। तो मैं सिंपल से एक दफ़ा होम पेज पर जाता हूँ, मैं वीपीएन को और कनेक्ट करके देख लेता हूँ। शिकागो पे एक वीपीएन कनेक्ट कर लेता हूँ, क्योंकि I think uh, मैंने एक दफ़ा क्लिक कर दिया है तो दोबारा मुझे बार बार वही नज़र आ रहा है। तो मैं सिंपल से एक दफ़ा इसको रिफ़्रेश कर लेता हूँ। अभी भी मुझे वही नज़र आ रहा है, पता नहीं ये ऐसा क्यों सिस्टम है, लेकिन ये I think हर पाँच से छः मिनट के बाद ये ऐड जो है वो रिफ़्रेश हो जाता है। ओके, मैं दोबारा से एक दफ़ा आ जाता हूँ वापस और सिंपल से मैं क्या काम करता हूँ, वीपीएन को चेंज करके देख लेता हूँ। अर्जेंटीना का वीपीएन लगा लेता हूँ या ब्राज़ील का लगा लेता हूँ, क्योंकि देखें ये तमाम चीज़ों की टेस्टिंग आप तमाम दोस्त खुद भी कर सकते हैं। लेकिन अभी मुझे क्योंकि I think मेरा इसने जो है मेरे कुकीज़ को इसने ट्रैक कर लिया है, तो मैं तो क्रॉस कर देता हूँ इसको, वापस आ गया हूँ और मैं इसके इनकॉग्निटो टैब में इसको ओपन कर लेता हूँ।
और जैसे ही मैं दोबारा से आ जाता हूँ इस पोस्ट के ऊपर, हाँ आप तमाम दोस्त यहाँ पे देख सकते हैं इसने अभी जो है वो चेंज कर लिया। तो मैं लर्न लर्न मोर के ऊपर क्लिक करूँगा तो जैसे ही मैं ऐड के ऊपर क्लिक करता हूँ तो मुझे आप देख सकते हैं इस ऐड के ऊपर लेके आ गया है और यहाँ पे मैं इसके ऊपर आ गया हूँ। और ये प्रॉपर गूगल के एड्स हैं, किसी और के एड्स नहीं हैं, ठीक है। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं। और ये सारे ये एड्स कौन दिखा रहा है, ये दिखा AdSense रहा है, लेकिन इसके अंदर कौन सी कंपनी कनेक्टेड है, हे लिंक डॉट मी के नाम से कंपनी कनेक्टेड है। सो ये तरीक़ाकार था। इसके बाद मेरी नेक्स्ट वीडियो जो होगी वो प्रॉपर आप कह सकते हैं जो है वो मैं साइट्स में आ जाता हूँ और वो होगी यहाँ पे आप तमाम दोस्त एक दफ़ा देख सकते हैं यू डॉट फ़ैन के ऊपर होगी। उसके बाद रिएक्ट के ऊपर वीडियो होगी। और अगर आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताएंगे तो देन मैं इस तीसरी के ऊपर वीडियो लेके आऊँगा और उससे पहले यू डॉट फ़ैन के ऊपर वीडियो लेके आऊँगा। बट इफ़ अगर आप तमाम दोस्त कहेंगे तो आप मेरे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने तमाम दोस्तों के साथ शेयर करें। और ये स्क्रिप्ट जो है ये आप तमाम दोस्तों को डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मिल जाएगा, आप तमाम दोस्त उस लिंक के ऊपर क्लिक करके इस जो है स्क्रिप्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन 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 एक चीज़ आप तमाम दोस्तों को बताता चलूँ कि इस ऐड कोड को जनरेट किस तरह से करना है। तो आप तमाम दोस्तों को बताता चलूँ कि सिंपल से जो तरीक़ेकार है, होम पे आ जाना है। होम के ऊपर आपने पब्लिशर आईडी है, इसको कॉपी कर लेना है, ठीक है। कॉपी करने के बाद आपको जो स्क्रिप्ट दी जाएगी, देखना ये तमाम चीज़ें आपने गौर से समझनी है, क्योंकि अगर ये चीज़ें भूल जाएंगे तो मैं भी हो सकता है कि आपका ऐड शो ना हो। ये देख रहे हैं एक ये कोड है जो कि सेकंड कोड है, ठीक है, सेकंड फर्स्ट पब्लिशर आईडी और then second publisher ID. Second publisher ID में ये आपने पेस्ट कर देना है, क्योंकि मेरा यही था तो मैंने ये पेस्ट किया। उसके बाद आपने आ जाना है, नीचे आ जाना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये थर्ड पब्लिशर आईडी है, तो इसके अंदर भी आपने इधर पेस्ट कर देनी है, क्योंकि मेरे अकाउंट की आईडी ही यही थी तो मैंने इसी वजह से ये यहाँ पे ये पेस्ट किया। अच्छा, एक और चीज़ आप तमाम दोस्तों को बताता चलूँ, यहाँ पे मैं सिंपल से वापस आ जाता हूँ। आपने क्या काम करना है जो नहायत इंपॉर्टेंट है, साइट्स के सेक्शन में आ जाना है। यहाँ पे आप तमाम दोस्त एक चीज़ को नोटिस कीजिएगा कि ये एक्टिव डैश लिखा हुआ है, आपने इसको लाजमी से कॉपी कर लेना है, ठीक है। एक्टिव डैश को जो मतलब कि जो प्रोफाइल आपकी एडेड होगी उसका नेम आपने आपने कॉपी करना है। सिंपल से कॉपी करने के बाद आपने इस स्क्रिप्ट में आ जाना है, कंट्रोल एफ दबाना है, और क्योंकि मैंने एक्टिव डैश लिखा हुआ है तो आपने भी आपने अपनी उस स्क्रिप्ट का नेम डालना है जो कि हे डॉट लिंक से यूज़र नेम अप्रूव हुआ होगा। आपने उसके बाद इसको यहाँ पे पेस्ट कर देना है।
मैं सिंपल कंट्रोल जेड करता हूँ, इसे क्रॉस करता हूँ, ये स्क्रिप्ट आ गया हमारे पास। तो टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन के बाद ये जो एक्टिव डैश लिखा हुआ है आपने इसके आगे ये पेस्ट कर देना, ठीक है। और किसी चीज़ को नहीं छेड़ना, और अगर आप किसी चीज़ को छेड़ेंगे तो आपका ऐड नहीं शो होगा। और और आपने किसी मतलब कि पब्लिशर आईडी को नहीं छेड़ना और आपने किसी कोड को नहीं छेड़ना। अगर आप छेड़ेंगे तो आपका ऐड जो है वो नज़र नहीं आएगा। आई होप आप तमाम दोस्तों को आज की वीडियो पसंद आई होगी, और अगर पसंद आई है तो लाजमी से वीडियो को लाइक कर दें और अपने तमाम दोस्तों तक भी शेयर कर दें ताकि इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा यूज़र्स बेनिफिट उठाएँ। और हम मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक मुझे दें इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।